महा मेट्रो की तरफ से एक रिक्रूटमेंट आई है, जिनमें कि जूनियर इंजीनियर और सीनियर सेक्शन इंजीनियर के पोस्ट पे वैकेंसी निकली है, जिनमें कि आपका मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिप्लोमा है और आप बीटेक वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। अलग अलग ब्रांच की लिस्ट में दिया गया। ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो डिटेल्ड एडवर्टाइजमेंट मैं आप लोग को इसके वेबसाइट से डाउनलोड करके दिखाने वाला हूँ और अच्छे से बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले अभी तक अगर टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जरूर से ज्वाइन होकर के यहाँ पर आपको सभी पीडीएफ मिल जाती है और जो भी सारा वीडियोस बनाता हूँ सभी पोस्ट यहाँ पर कर देता हूँ, तो आसानी से यहाँ से कोई भी वीडियो को देख सकते हैं। देख सकते हैं ये महा मेट्रो का ऑफिशियल वेबसाइट है, इसके करियर सेक्शन में आइएगा तो अभी 15 जनवरी के डेट में यहाँ पर न्यू वैकेंसी पोस्ट आउट की गई है, जिसका लास्ट डेट जो है वो 14 फरवरी 2022 है। इसमें जो वैकेंसी अच्छा है, लेकिन दिक्कत यह है कि एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। डिप्लोमा और बीटेक वालों के लिए वैकेंसी है, लेकिन एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। एक्सपीरियंस के तौर पर आपका मिनिमम टू ईयर का एक्सपीरियंस आपके पास रहना चाहिए। देख सकते हैं requirement of experience employ from metro rail या रेलवे या रेलवे पीएसयू ऑन कॉन्ट्रैक्ट या deputation basis for the period of five year. इसमें जो आपका जो जॉब होने वाला है वो पाँच ईयर के कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रहने वाला है, जिनमें कि अगर आप लोग metro Maharashtra metro rail corporation में काम किए हैं या रेलवे में या रेलवे पीएसयू में या कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे या डिप्यूटेशन बेसिस पे कहीं भी काम किए हैं तो आप लोग को इसमें मिलने वाली है पाँच ईयर के लिए जॉब। तो जिनमें कि पहला जो वैकेंसी है सीनियर सेक्शन इंजीनियर के लिए, जिनकी सैलरी आपको छियालीस हज़ार से लेकर के एक लाख पैंतालीस हज़ार तक मिलने वाली है। और आपका जो क्वालिफिकेशन है मिनिमम बी बी टेक होना चाहिए इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में, और मिनिमम टू ईयर का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, जो कि रेलवे रेलवे पीएसयू या मेट्रो रिलेटेड किसी भी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडस्ट्रीज़ में काम किए हैं तो आप लोग इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि दूसरे नंबर पोस्ट पे जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल का है, इनमें आपको तैंतीस हज़ार से लेकर के एक लाख तक सैलरी मिलने वाली है। और full time B B tech अगर आप लोग इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल इलेक्ट्रॉनिक्स से किए हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं। और मैं करके दिया गया है थ्री ईयर का diploma electrical mechanical electronics engineering से किया है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। हालांकि इसमें इसमें भी आपका मिनिमम टू ईयर का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है, जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो डिग्री होल्डर हैं बीटेक के हैं, और थ्री ईयर का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है डिप्लोमा होल्डर के लिए। उसके बाद का जो वैकेंसी है इसमें junior engineer signal and telecom के लिए है, जिनमें भी सैलरी आपको तैंतीस हज़ार से एक लाख मिलने वाली है। और इसमें भी आपका डिप्लोमा और बीटेक दोनों दिया गया है। ब्रांच जो है electronics, electronics and telecommunication, electrical engineering, ये सारे ब्रांच अगर आप लोग डिप्लोमा बीटेक किए हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें भी आपका एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है टू और थ्री इयर्स बीटेक और डिप्लोमा वालों के लिए। उसके बाद जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल के पोस्ट पे आपको तैंतीस हज़ार से एक लाख तक सैलरी मिलने वाली है और बी बी टेक अगर mechanical engineering से किए हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। और मैं करके थ्री ईयर का डिप्लोमा है mechanical इंजीनियरिंग से अगर आप लोग किए हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये थी पूरी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। अगर आप लोग इसमें एलिजिबल होते हैं, इंटरेस्टेड होते हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस इसका पर्सनल इंटरव्यू के आधार पर होने वाला है। तो जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं इसमें अप्लाई करना चाहते हैं उन लोगों को इंटरव्यू देना होगा, एग्जाम्स और नहीं लिया जाएगा। कैसे अप्लाई करना है तो इसमें एक इसका एप्लीकेशन फॉर्म दिया गया है, उस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करके आपको 14 फरवरी 2022 तक इसके ऑफिस में जमा कर देना है या पोस्ट स्पीड पोस्ट के माध्यम से आप लोग इसको सेंड कर सकते हैं। जो इसका एड्रेस है सब कुछ यहाँ पर दिया गया है, देख सकते हैं। जो भी the eligible and willing candidate who fulfill the above mentioned eligibility criteria may apply along with their detailed particulars in the enclosed format by 14 फरवरी 2022। तो स्पीड पोस्ट के माध्यम से ये रहा इसका इन्वेलप में पैक करके ऊपर में यहाँ पर आपको अपना नाम, name of the post mention कर देना है, पोस्ट कोड मेंशन कर देना है और कैटेगरी मेंशन करके ये एड्रेस पर आपको सेंड कर देना है। इसमें एप्लीकेशन फॉर्म दिया गया है, इस एप्लीकेशन फॉर्म को आपको प्रिंट आउट ले लेना है, ट्रूली फिलअप कर देना है अपने हाथ से, जो भी सारा डिटेल्स इसमें मांगा गया है सभी कुछ आप लोग बारी बारी से फिल कर दोगे। फिल करने के बाद आप लोग जो भी सारा डॉक्यूमेंट है आपका उसको self attested photocopy xerox copy करके आप लोग इसमें अटैच कर दीजिएगा। कौन कौन से डॉक्यूमेंट यहाँ पर लिस्ट किए गए हैं आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। जो भी सारा डॉक्यूमेंट है सब कुछ लिस्ट करके आप लोग इन्वेलप में पैक करके ऊपर में जो यहाँ पर ये था इसको मेंशन कर दीजिएगा और ये post code, name of the post, category भी मेंशन कर दीजिएगा और आपको स्पीड पोस्ट के माध्यम से 14 फरवरी 2022 तक पहुंच जाना चाहिए, सेंड कर देना है। इसमें आप लोगों को एप्लीकेशन फ़ी भी रिक्वायर्ड है जो कि चार सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ी है, जिसको आप डिमांड ड्राफ्ट या ऑनलाइन मोड से पे कर सकते हैं। इसमें अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड दिया गया है या आप लोग स्कैन करके इस क्यूआर कोड को स्कैन करके भी सेंड कर सकते हैं। ये इसका जो Maha metro rail metro rail corporation limited का ये ऑफिशियल क्यूआर कोड जारी किया गया है, या आप लोग यूपीआई के माध्यम से भी सेंड कर देते हैं, कर सकते हैं। यूपीआई आईडी भी दिया गया है। जो भी मीडियम से आप पे करेंगे उनका रिसिप्ट प्रिंट आउट लेकर के आप लोग इन्वेलप में पैक करके ज़रूर से भेज दीजिएगा, जिनमें कि डेट टाइम सब कुछ मेंशन होना चाहिए। आपका नाम, date of birth, post name, post code और जो आपका ये ऑनलाइन पेमेंट का रिसिप्ट है ये सभी कुछ मेंशन होना चाहिए आप जो भी डॉक्यूमेंट भेज रहे हैं। तो यही था इसकी वैकेंसी का फुल डिटेल्स। अगर आप लोग इसमें अप्लाई करना चाहते हैं, एलिजिबल होते हैं तो ज़रूर से अप्लाई कर सकते हैं। इनसे रिलेटेड जो भी सारा लिंक्स है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और ये पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, वहां से आप लोग इसको आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, इसका प्रिंट आउट लेकर के इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो ज़रूर से टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होकर के रहिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है या KKSINDIAN आप टेलीग्राम पर सर्च करोगे तो वहाँ पर भी मिल जाएगा। तो आपके मन में अगर कोई कन्फ्यूजन डॉट क्वेरी रह गया होगा तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और थैंक यू.